किलोग्राम और ग्राम के बीच संबंध। इस वीडियो में हम भार को मापने की इकाई किलोग्राम और ग्राम के बारे में और किलोग्राम और ग्राम के बीच संबंध के बारे में सीखेंगे। चलिए आज हम गोपाल के घर चलते हैं। देखो कैसे गोपाल के तीनों बच्चे श्याम, नीतू और मोहन खेल रहे हैं।
भैया, अब मुझे भी झुलाओ ना।
बाबा रे, नीतू, तुम तो भारी हो गई हो।
मोहन से भी ज्यादा भारी भैया।
हाँ, मोहन से तो तुम लगभग पाँच किलो भारी होगी।
भैया, ये किलो क्या होता है?
आओ मैं तुम्हें समझाता हूँ। देखो नीतू, जब हम किसी वस्तु के भार या वजन को मापते हैं तो किलोग्राम और ग्राम इकाई का प्रयोग करते हैं। किलोग्राम को हम किलो भी बोलते हैं।
अच्छा।
तुमने सुना है ना, एक किलो टमाटर या आलू माँ बाजार से लाती है।
हाँ भैया।
और अगर हमें कोई सामान ज्यादा मात्रा में लेना हो तो उसे किलोग्राम में मापते हैं, और जो सामान कम मात्रा में लेते हैं या जिनका वजन कम होता है उन्हें ग्राम में मापते हैं।
अच्छा भैया, जैसे एक किलो मटर और 250 ग्राम मिर्च पाउडर।
बिल्कुल नीतू, और एक किलो हजार ग्राम के बराबर होता है।
इतने सारे ग्राम?
हाँ, याद है, कल हम 250 ग्राम जलेबी लाए थे।
हाँ भैया।
हाँ, तो बताओ, अगर हम 250 ग्राम जलेबी के चार पैकेट लें तो सारी जलेबियों को मिलाकर कुल कितना वजन होगा?
250 जमा 250 जमा 250 जमा 250, हम्म, कुल हुआ 1000 ग्राम।
एकदम सही।
और 1000 ग्राम एक किलो के बराबर होता है, यानी पूरी एक किलो जलेबी होगी। भैया, मैं समझ गई।
बहुत अच्छे।
अरे बच्चों, देखो, पिताजी आ गए हैं। जरा ठेले से सामान उतारने में उनकी मदद तो करो।
अच्छा।
नीतू, बताओ तो किसका वजन ज्यादा होगा, दो किलो आटा या 500 ग्राम सूजी?
भैया, सूजी का 500 तो दो से ज्यादा होता है।
तुमने सही कहा नीतू, 502 से ज्यादा होता है, लेकिन मैंने पूछा दो किलो और 500 ग्राम, इनकी इकाइयों पर ध्यान दो।
ओ, अरे हाँ भैया, एक किलो मतलब हजार ग्राम, तो दो किलो होगा दो हजार ग्राम।
ठीक,
दो हजार ग्राम और पाँच सौ ग्राम, अब दोनों की इकाई एक है, तो आटे का वजन ज्यादा होगा क्योंकि 2000 ग्राम 500 ग्राम से ज्यादा है।
शाबाश। ये देखो, इस दो किलो आटे के पैकेट और 500 ग्राम सूजी, मतलब आधा किलो सूजी के पैकेट को उठाकर देखो।
हाँ भैया, सूजी का पैकेट आटे के पैकेट से हल्का है।
तुम दोनों क्या कर रहे हो?
भैया मुझे किलोग्राम और ग्राम के बारे में बता रहे हैं।
यह तो बहुत अच्छी बात है। तो तुमने क्या सीखा?
हल्के सामान को हम ग्राम में तोलते हैं और भारी सामान को किलोग्राम में।
एकदम सही। अब तुम मुझे बताओ, दो किलो आटा, पाँच किलो चावल, आधा किलो सूजी, डेढ़ किलो चीनी के वजन को एक साथ जोड़ा जाए तो कुल कितना वजन होगा?
मैं कोशिश करती हूँ। हम्म, दो किलो और पाँच किलो की इकाई एक है, तो ये बने सात किलो।
सही।
आधा किलो सूजी मतलब पाँच सौ ग्राम।
तुम तो बहुत होशियार हो गई हो नीतू।
डेढ़ किलो चीनी मतलब एक और आधा किलो, तो वो हुआ एक किलो पाँच सौ ग्राम।
एकदम सही।
पाँच सौ ग्राम और एक किलो पाँच सौ ग्राम को अगर हम जोड़ें तो वजन होगा एक किलो और एक हजार ग्राम, जिसे कुल हम दो किलो भी कह सकते हैं, क्योंकि एक हजार ग्राम बराबर एक किलो और एक किलो और एक किलो हुआ दो किलो। पिताजी, सात किलो और दो किलो की इकाई एक ही है, तो हम इन दोनों को जोड़ें तो कुल वजन बनता है नौ किलो।
बिल्कुल सही नीतू, शाबाश।
अरे, आप इतने सारे छोटे छोटे चाय के पैकेट क्यों लाए हो?
दुकानदार के पास बड़ा पैकेट नहीं था तो मैं दस पचास ग्राम के ही पैकेट ले आया।
नीतू, बोलो तो 10-50 ग्राम के पैकेट्स का कुल वजन कितना होगा?
मैं पचास को दस बार जमा करके बताती हूँ।
नीतू, यहाँ तुम 50 को 10 से गुना भी कर सकती हो।
अरे हाँ भैया, ये भी तो एक ही बात होगी। पचास गुना दस हुआ पाँच सौ, पाँच सौ ग्राम।
माँ, पिताजी आधा किलो चाय की पत्ती लाए हैं।
मेरी बिटिया से मुझे पता चल गया।
अच्छा, अब बताओ, अगर मैंने इस दो किलो आटे में से 350 ग्राम आटे की पूड़ियाँ बनाई तो कितना आटा बचा?
हम्म, हमें दो किलो में से 350 ग्राम कम करना पड़ेगा।
और उसके लिए हम सबसे पहले क्या देखते हैं?
बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका उत्तर दे सकते हैं।
दोनों वजन की इकाई समान होनी चाहिए।
शाबाश मेरी बच्ची।
तुम्हारे हिसाब से दोनों वजन की इकाई क्या होनी चाहिए?
ग्राम, इससे मैं आसानी से घटा कर सकती हूँ।
वो कैसे?
दो किलो मतलब दो हजार ग्राम।
एकदम सही।
इससे मैं 350 ग्राम घटाऊंगी।
बिल्कुल सही।
तो 2000 से 350 कम किए तो हमें मिलता है 1650। फिर हजार ग्राम बने एक किलो, तो पिताजी एक किलो 650 ग्राम आटा बाकी बचेगा।
वाह, तुमने यह बहुत अच्छे से कर लिया। बच्चों, इस वीडियो में हमने भार को मापने की इकाई किलोग्राम और ग्राम के बारे में और किलोग्राम और ग्राम के बीच संबंध के बारे में सीखा।